देखो एक चीज समझ लो, अगर आप exam के अंदर देखो तो 120 नंबर का paper आता है, कितने नंबर का? 120, अगर आप इस में से सिर्फ 75 marks का paper बहुत अच्छे से करके आ जाओ ना, सिर्फ 75 marks का, तो आप 101% पास हो सकते हो, क्योंकि ICI के अंदर, जो paper checking है, वो robot नहीं करते, वो भी इं 75 number का paper भी सिर्फ सही करके आ जाओ, 75 को अगर मैं वैसे देखो, 175 divided by 120 into 100, percentage में convert करने की कोशिश कर रहा हूँ, लगबग लगबग आप ये देखेंगे, कि 62% के आसपास आता है, मतलब सिर्फ 62% सले बस अच्छे से हो जाए, तो हम 75 marks का paper जो है, वहाँ पर कर पाएंगे, और अगर हम 75 marks का paper करके आ गए, तो ये मैं guarantee देता हूँ, कि आप जो है exam निकालाएंगे, do not focus on 100% exam, अगर सिर्फ आप ये कोशिश कर रहे हैं, कि मैं फटाफट video lectures देख करके, या किसी के lecture सुन करके जो है, अपना 100% course कर लो, नहीं फायदा, syllabus को 30% कम कर लो, और वो time जो है, आप कोशिश करो, कि जादा से जादा आपने test papers देने हैं, ये regular test paper is the sole key to crack the CA exams, यही problem है, कि बच्चे test नहीं देते हैं, और उनका result नहीं आता है, इससे बड़ी calculation आपको क्या बताऊ, 120 marks का paper आएगा, 75 marks का paper भी अगर आप ठीक करके आ गए, तो आप 101% exam में पास होगे, ये 75 marks का paper ऐसा होना चाहिए, कि आप आगर के बोलो कि सर इसमें तो एक number की गलती भी नहीं हो सकती, और 120 number का paper कैसे आएगा, क्योंकि 20 number के question 24 के भी आते हैं, और अगर इसे percentage में निकालो, सिफ 62% course, 62% course अच्छे से करना है, लेकि 99% बच्चे क्या करेंगे, 99% बच्चे सर्फ एक गलती करेंगे, और वो गलती क्या होगी, कि वो 100% course करने की कोशिश करेंगे, अरे आप 100% course कर दो, बहुत बड़ी हैं, मैं मना नहीं करता, लेकिन एक चीज समझो, अगर हर बच्चा 100% course कर देता है, और उससे result आ जाता है, तो All India Rank तो सब किया नीश ही है, अरे भीया, All India Rank 1, 2, 3, स पहला criteria, अरे चलो सोडो, All India Rank की भी बात करते हो, आप लो, तो उनको भी पहले दोस्तों को लाने पड़ते हैं, उसके बाद की उपर होते हैं, तो वही मैं आपको समझा रहा हूँ, पहले 62% स्लेबस अच्छे से गलो, टेस्ट देलो, उसके बाद समय बच्चे दो, बागी क चेप्टर को कम्प्लीट करने के बाद, चेप्टर वाइस टेस्ट जरूर देना है, फुल कोर्स मॉक टेस्ट जरूर देना है, डाउट जो है, जो भी डाउट साते हैं, उसको इग्नोर मत करो, टीचर के साथ one-to-one discuss करना है, one-to-one मतलब, offline class ले रहे हो, तो टीचर से वैसे बैड जो, online class ले रहे हो, तो वीडियो कॉल के थुरू, जैसे भी आपको क्लियर करना है, अपना डाउट जरूर क्लियर करना है, one-to-one, ये बहुत जरूरी है, ये बाते मेरी मान लो, result 101% आएगा नवंबर 2022 के अंदर,